Good morning to all of you. मैं अजयपाल यादव आज आपका एक बार फिर से स्वागत करता हूं मेरे online YouTube platform encyclopedia of study पर। आज की क्लास में हम Static gk के important topic art and architecture से जो क्वेश्चंस आए हुए हैं प्रीवियस ईयर एग्जाम्स में वो स्टडी करेंगे। फर्स्ट Question है, which of the following style of temple architecture was developed between Himalayas to Vindhya. वो कौन सी स्टाइल है जो डेवलप हुई हिमालय और विंध्याचल माउंटेन्स के बीच में? It means ये बात कर रहा है नॉर्थ इंडिया की। और बेटा याद रखिएगा, नॉर्थ इंडिया की एक बहुत इंपॉर्टेंट Temple architecture स्टाइल है जिसका नाम है नागारा। नागारा जो स्टाइल है ये नॉर्थ इंडिया में हिमालय और विंध्याचल के बीच में देखने को मिलती है। ये ऐसी स्टाइल है जिसे गुप्ता पीरियड में सबसे ज़्यादा डेवलप किया गया। इस स्टाइल में आपको मेनली टेम्पल्स के स्ट्रक्चर्स में दो बिल्डिंग्स देखने को मिलेगी, जिसमें एक बिल्डिंग की हाइट या एक स्ट्रक्चर की हाइट काफ़ी ज़्यादा और दूसरे स्ट्रक्चर की हाइट काफ़ी कम मिलेगी। कोणार्क का सूर्य मंदिर बहुत बेस्ट एग्जाम्पल है नागरा architecture स्टाइल में बने हुए टेम्पल्स के लिए। Question स्टेनोग्रेड 2022 में आया हुआ है। अगला Question है, which of the following statement related to the temples of India is correct? First है, the Nagara style of architecture is also known as the North Indian style. बिल्कुल सही है। अभी आपने पढ़ा कि नॉर्थ इंडियन की जो आर्किटेक्ट स्टाइल है वो नागरा है, और the Dravidian style of architecture is also known as the South Indian style. South India में जितने भी टेम्पल्स होते हैं वो सब द्रविड़ स्टाइल में बनते हैं। द्रविड़न स्टाइल में एक बहुत ऊंचा प्लेटफॉर्म बनाया जाता है और उस प्लेटफॉर्म के ऊपर टेम्पल्स या किसी भी architecture को कंस्ट्रक्ट किया जाता है, जबकि नागरा शैली में ऐसा नहीं है। तो both A and B are correct. ये Question एसएससी एमटीएस हवलदार 2022 में आया हुआ है। अगला Question है, in which of the following Indian state will you find Tibetan Buddhist golden temple? <coughs> Option है सिक्किम, कर्नाटका, हिमाचल प्रदेश एंड तमिलनाडु। इसका आंसर है बेटा कर्नाटका। कर्नाटका में मिलता है तिब्बतन बुद्धिस्ट गोल्डन Temple. बेटा ये आपकी बैलाकुपे मोनेस्ट्री है और बैलाकुपे मोनेस्ट्री को ही गोल्डन Temple ऑफ बुद्धिस्ट कहा जाता है और ये मैसूर कर्नाटका में है और ये साउथ इंडिया का एक बहुत बड़ा Buddhism टीचिंग सेंटर है।
अगला Question है, New Delhi Lotus Temple was design by an architect from. New Delhi के लोटस Temple को 1986 में बनाया गया था और याद रखिएगा इसको डिज़ाइन करने वाले आर्किटेक्ट का नाम फरीबोर्ज साबा था और फरीबोर्ज साबा ईरान से थे। ये Temple अपने बहुत ही ब्यूटीफुल फ्लावर लाइक शेप के लिए फेमस है और इसको डिज़ाइन करने वाले आर्किटेक्ट का नाम फरीबोर्ज शबा था, जो आपके कहाँ से आते थे? ईरान से। chsl में आया हुआ Question है। अगला है, the Durga temple at Aiholes build about how many years ago. बेटा अगर हम दुर्गा टेम्पल्स ऐहोल की बात करें तो ये Temple कर्नाटका में स्थित है। ये एट्थ सेंचुरी में बना हुआ एक बहुत इम्पोर्टेंट Temple है और इसे भगवान सूर्य को डेडिकेटेड किया गया है। इसका करेक्ट आंसर है आपका डी, 1400 इयर्स एगो इसको Temple को कंस्ट्रक्ट किया गया था। इस समय हम ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी में हैं और इसे कंस्ट्रक्ट किया गया था एट्थ सेंचुरी में। इसे फोर्टेस Temple भी कहा जाता है क्योंकि ये पूरे का पूरा Temple एक फोर्ट के अंदर बना हुआ है। Question SSC CGL tier one में आया हुआ है। अगला Question है, in which of the following state Sabarimala Shri Dharma Shastra temple is located. Sabarimala temple कौन से स्टेट में लोकेटेड है? याद रखिएगा ये बहुत इम्पोर्टेंट Temple है शबरीमाला और ये Temple केरला में लोकेटेड है। ये Temple एक बहुत डेंस फॉरेस्ट में <clears throat> लोकेटेड है और वहीं पर एक हिल है और हिल का नाम शबरी है। ये जो Temple है ये लॉर्ड अयप्पा को डेडिकेटेड है और इस Temple की पोजीशन पेरियार टाइगर रिजर्व में है, जो कि एक बहुत ही इम्पोर्टेंट टाइगर रिजर्व है केरला का। ऐसा माना जाता है कि इसका संबंध रामायण में है और शबरी हिल्स, शबरी हिल्स को रामायण से कनेक्ट करके देखा जाता है और उसी से डेडिकेटेड होने की वजह से इस Temple का नाम शबरीमाला Temple पड़ा। अगला Question है, in which of the following places is the Govardhan Math located. Govardhan Math कहाँ लोकेटेड है? बद्रीनाथ, द्वारका, श्रृंगेरी और पुरी। बेटा भारत की चारों डायरेक्शंस में आदि गुरु शंकराचार्य ने चार मठ एस्टेब्लिश किए। इसमें से नॉर्थ में केदारनाथ, साउथ में श्रृंगेरी, वेस्ट में आपका पश्चिम में द्वारिकाधीश और ईस्ट में आपका जगन्नाथपुरी। और याद रखिएगा जगन्नाथपुरी के पास ही है आपका गोवर्धन मठ। तो जो आपका करेक्ट आंसर है वो है पुरी, जगन्नाथपुरी, जो कि आपका कहाँ पे है? उड़ीसा। ये question C A P F C P O S I two thousand twenty में आया हुआ था। अगला Question है, where is the famous pilgrimage spot of Sikh Shri Harmandir Sahib was located? याद रखिएगा हरमिंदर साहिब को गोल्डन Temple के नाम से भी जाना जाता है और ये आपका अमृतसर पंजाब में लोकेटेड है। इस Temple को सिखों के पांचवें गुरु अर्जुन देव ने कंस्ट्रक्ट करवाया था और इसकी फाउंडेशन उस समय अमृतसर के एक बहुत इम्पोर्टेंट मुस्लिम सूफी संत हज़रत मियाँ मीर ने रखी थी और ये Temple अर्जुन देव के द्वारा कंस्ट्रक्ट किया गया था। तो आपका करेक्ट आंसर है कि हरमिंदर साहिब या गोल्डन Temple है आपका अमृतसर। C G L tier one twenty twenty में आया हुआ Question था। अगला Question है, the Sun Temple of Orissa was build in twelfth century A D by which of the following emperor? कौन से राजा ने उड़ीसा के प्रसिद्ध कोणार्क सन Temple का निर्माण करवाया था? तो याद रखिएगा कोणार्क के प्रसिद्ध सन Temple का निर्माण नरसिंह देव फर्स्ट राजा ने करवाया था और ये राजा बहुत इम्पोर्टेंट राजा थे जो गंग डायनेस्टी से आते थे, जिन्होंने उड़ीसा में रूल किया। ये Temple एक यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट है और इसे चैरट Temple भी कहा जाता है। ये Temple डेडिकेटेड है लॉर्ड शिवा को और इसे नागरा आर्किटेक्ट स्टाइल में बनाया हुआ है। ये question C G L twenty twenty tier one में आया हुआ है। अगला Question है, in which present day state you will find the Meguti temple? Meguti temple किस स्टेट में है? बेटा मेगुडी Temple एक बहुत इम्पोर्टेंट Temple है जो ऐहोल कर्नाटका में है। ये Temple, ये Temple का वर्णन जैन जो पोइट थे रवि कृति उन्होंने किया है। ये बहुत ही इम्पोर्टेंट Temple है मेगुडी Temple और ये डेडिकेटेड है बेटा जैन धर्म, जैन रिलीजन के लिए। वैसे अगर आपसे कोई पूछता है कि जैन रिलीजन के सबसे ज़्यादा सबसे ज़्यादा जो फेमस Temple है वो कहाँ पे है, तो याद रखिएगा जैन रिलीजन के सबसे फेमस Temple जो हैं वो दिलवाड़ा Temple माउंट आबू में है।
अगला Question है, in which of the following state Kardang monastery situated? Kardang monastery कहाँ सिचुएटेड है? तो याद रखिएगा कार्डेंग एक बहुत ही ओल्डेस्ट मोनेस्ट्री है, मठ है हिमाचल प्रदेश का। ये कार्डेंग विलेज के पास है, जो कि किसी टाइम पीरियड में कैपिटल हुआ करती थी लाहौर की। यही रीज़न है कि इस, इस <clears throat> monastery का नाम भी उस विलेज के नाम पे कार्डेंग रख दिया गया। अगला Question है, which of the following monastries is located in Sikkim? Sikkim में कौन से मठ बुद्धिस्ट मोनेस्ट्री लोकेटेड है बेटा? आंसर है आपके रूमटेक, काई, हेमिस और टाबो। इसका करेक्ट आंसर है आपका रूमटेक। रूमटेक मोनेस्ट्री, जिसे बेटा धर्म चक्र सेंटर भी कहा जाता है, ये ट्वेल्थ सेंचुरी में बनाई हुई बहुत ही इम्पोर्टेंट मोनेस्ट्री है आपकी, जो कि कहाँ है? सिक्किम में। अगला Question है आपका, with reference of the famous monastery in India which one of the following pair is incorrect? कौन सा पेयर इनकरेक्ट है बेटा? तवांग मोनेस्ट्री भारत की सबसे बड़ी मोनेस्ट्री है अरुणाचल प्रदेश में, बिल्कुल सही है। इसके अलावा की मोनेस्ट्री हिमाचल प्रदेश में है, बिल्कुल सही है। रुमटेक मैंने मोनेस्ट्री सिक्किम में है, बिल्कुल सही है। बेटा घूम मोनेस्ट्री जो है ये मोनेस्ट्री वेस्ट बंगाल में स्थित है, तो आपका जो डी ऑप्शन है ये बिल्कुल गलत है। घूम की एग्जैक्ट पोजीशन आपकी दार्जिलिंग में है, जो कि वेस्ट बंगाल में है, ये जम्मू एंड कश्मीर में नहीं है। C P O S I two thousand nineteen में आया हुआ ये Question है। अगला Question है, कपिलेश्वर Temple जो कि तमिलनाडु में है वो कौन से गॉड को डेडिकेटेड है? कपिलेश्वर Temple जो कि तमिलनाडु में है ये डेडिकेटेड है बेटा लॉर्ड शिवा को। लॉर्ड शिवा को डेडिकेटेड Temple है कपिलेश्वर Temple जो कि तमिलनाडु में है। लॉर्ड शिवा को ही कपिलेश्वर नाम से जाना जाता है। Peacock Island temple is also known as Peacock Island बेटा ये सबसे छोटा आइलैंड है जो कि ब्रह्मपुत्रा रिवर पे है गुवाहाटी असम में। और इस आइलैंड के ऊपर एक Temple है, Temple का नाम है उमानंदा Temple, जो कि डेडिकेटेड है लॉर्ड शिवा को। तो पीकॉक आइलैंड Temple को ही उमानंदा Temple के नाम से भी जाना जाता है। एम टी एस 2019 में आया हुआ Question था।
अगला है blank temple in Karnataka is the most extravagant architectural showpiece of Hampi. Hampi जो कि कैपिटल रही है आपकी विजयनगर एम्पायर की, यहाँ पर सबसे पावरफुल जो राजा थे कृष्णदेव राय, उन कृष्णदेव राय राजाओं ने एक बहुत इम्पोर्टेंट Temple का निर्माण करवाया जो हम्पी में है। Temple का नाम है बेटा विट्ठल। तो विट्ठल Temple जिसे कि किंग उस समय के जो राजा थे देवराय सेकंड, उन्होंने बनाया था विजयनगर एम्पायर के। ये बहुत फेमस Temple है हम्पी का जो कि कर्नाटका में स्थित है। और ये Question आपका C A P F S I 2018 के एग्ज़ाम में आया हुआ है। अगला Question है where is Shore temple located. Shore temple कहाँ पे लोकेटेड है बेटा? ऑप्शन है कांचीपुरम, चेन्नई, सारनाथ और महाबलीपुरम। सारनाथ तो ऑप्शन हो ही नहीं सकता, ये आप करेक्ट कर लीजिएगा थोड़ा, क्योंकि सारनाथ आपका मध्य प्रदेश में है और मध्य प्रदेश की कोस्ट लाइन नहीं है। आपका करेक्ट ऑप्शन है महाबलीपुरम, तमिलनाडु में शोर Temple है। ये Temple king Narasimha Dev second ने बनवाया था जो कि पल्लव वंश से आते थे। और ये Temple फेस करता है बे ऑफ बंगाल, बंगाल की खाड़ी को, इसीलिए इसे शोर Temple भी कहा जाता है। अगला Question जो आपका S S C C G L tier one में आया हुआ है, a semi circle structure with a dome shaped roof erected over the sacred relics of Buddha is known as. बेटा जब भी बौद्ध धर्म में डेथ होती थी किसी इम्पोर्टेंट पर्सनैलिटी की, तो उसके रिमेन्स को बरी किया जाता था एक स्तूपा के अंदर। और स्तूपा का अगर आप स्ट्रक्चर देखोगे तो ये ऊपर से सेमी सर्कल होता था, बिल्कुल डोम गुंबद आकार का, और ये ऊपर रूफ जो इसकी होती थी वो इरेक्टेड फॉर्म में होती थी। और ये बहुत इम्पोर्टेंट स्टाइल होती थी बेटा किसकी, स्तूपा architecture की। इसका इस्तेमाल ये बरियल माउंट्स के लिए करते थे, दफनाने के लिए, जिसमें इम्पोर्टेंट बुद्धिस्ट पर्सनैलिटी को सीटिंग फॉर्म में बैठाया जाता था, जिसे चैत्य कहते थे, और उसी फॉर्म में उसे वहाँ पर दफना दिया जाता था। तो आपका करेक्ट आंसर है स्तूपा। अगला, the great stupa at Sanchi is in. Sanchi का इम्पोर्टेंट स्तूप कहाँ है, याद रखिएगा ये मध्य प्रदेश में है, रायसेन डिस्ट्रिक्ट में। और इसे बहुत पावरफुल जो रहे हैं राजा मौर्य एम्पायर के अशोका, उन्होंने इसे कंस्ट्रक्ट करवाया था।
अगला Question है which of the following architectural wonders was not constructed in twelfth AD. इसमें से किसे ट्वेल्थ एडी में नहीं बनाया गया? तो बेटा Temple of Khajuraho, Angkor Wat temple जो कि कंबोडिया में है और नोट्री डैम जो कि पेरिस में है, ये सब ट्वेल्थ एडी सेंचुरी में बने हुए हैं। लेकिन सन Temple ऑफ कोणार्क को थर्टीएथ सेंचुरी में बनाया गया था, जो कि एक वर्ल्ड हेरिटेज साइट है। ये आपका ssc cgl में आया हुआ Question है। अगला Question है मोन्यूमेंट्स को लेकर के कुछ फैक्ट हैं ये। What is the approximation height of Qutub Minar situated in Delhi? Qutub Minar की अप्रोक्सीमेट हाइट क्या है जो दिल्ली में है? बेटा कुतुब मीनार की हाइट 73 मीटर है और इसे कुतुबुद्दीन ऐबक ने बनवाना शुरू किया था। हालाँकि उसके सन इन लॉ इल्तुतमिश ने इसे बनवा करके कंप्लीट किया था। उस समय इसका इस्तेमाल एक वॉच टावर के रूप में किया जाता था और कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी जो कि एक सूफी संत थे, उनके नाम पे इस मीनार का नाम कुतुब मीनार रखा गया और इसका डिज़ाइन अफगानिस्तान में स्थित मिनरलेट ऑफ जैम से इंस्पायर्ड बहुत ही ज़्यादा है। तो आपका करेक्ट आंसर होगा सी। अगला है Dhamek Stupa is situated in. Dhamek Stupa कहाँ है? तो बेटा वाराणसी के पास ही स्थित है आपका धामेक स्तूपा और ये सबसे इम्पोर्टेंट <clears throat> स्ट्रक्चर है जिसे ग्रेट मौर्यन किंग अशोका के टाइम पीरियड में 294 बीसी में बनाया गया था। अगला जो Question है वो आपका chsl के एग्ज़ाम में आया हुआ है 2021 में। Question है in which of the following state is the famous Chitradurga fort located? Chitradurga fort located कहाँ है बेटा? चित्रदुर्ग याद रखिएगा एक शहर भी है कर्नाटका में और उसी कर्नाटका में चालुक्य डायनेस्टी के राजाओं द्वारा निर्माण करवाया गया था चित्रदुर्गा फोर्ट का। तो आपका करेक्ट आंसर है कर्नाटका। अगला Question है Kadam Rasul mosque whose construction is characterized by the use of bricks and black marble is situated as. बेटा कदम रसूल जो मॉस्क है ये आपकी गौर में है, तो आपका करेक्ट आंसर होगा डी। और गौर आपका इंडिया बांग्लादेश के बॉर्डर पे पड़ता है, मालदा डिस्ट्रिक्ट वेस्ट बंगाल में। 1530 में नुसरत खां, सुल्तान नुसरत खां ने इस इम्पोर्टेंट मस्जिद का निर्माण करवाया और इसको बनाने में उन्होंने ब्रिक्स और ब्लैक मार्बल का इस्तेमाल किया।
तो गोर आपका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन जो कि आपका C P O S I 2020 में आया था, कलिंजर फोर्ट जो कि बहुत इंपॉर्टेंट था मेडिवियल टाइम पीरियड में, वो कहाँ है? याद रखिएगा बेटा, कलिंजर फोर्ट बांदा डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है जो कि उत्तर प्रदेश में है। इसे चंदेला, सोलंकी, मुगल्स और इवन मराठा एम्पायर्स के द्वारा भी रूल किया गया है। और कलिंजर फोर्ट सबसे ज़्यादा न्यूज़ में इसलिए भी रहता है क्योंकि इसी फोर्ट में 1545 में 1545 में डेथ हुई थी शेरशाह सूरी की। तो आपका करेक्ट आंसर है उत्तर प्रदेश। अगला क्वेश्चन है रानी की वाव। आपने देखा होगा हंड्रेड रुपीज़ के नोट के पीछे रानी की वाव का मोटिफ भी बनाया हुआ है। ये इसे एक क्वीन स्टेप वॉल भी कहते हैं। ये यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट है और ये कहाँ पे है? तो रानी की वाव एक बहुत important UNESCO world heritage site है। ये एक बावड़ी है जिसका इस्तेमाल उस समय पानी को कलेक्ट करने के लिए किया जाता था और ये आपका गुजरात के गुजरात के पाटन डिस्ट्रिक्ट में on the bank of river Saraswati, Saraswati नदी के किनारे है। और ये याद रखिएगा हंड्रेड रुपीज़ के नोट के पीछे मोटिव के रूप में भी आपको छपा हुआ मिलेगा। बीजापुर किसके लिए फेमस है? बेटा बीजापुर फेमस है गोल गुंबज के लिए और इस गोल गुंबज को मोहम्मद आदिल शाह ने बनाया था, जो कि आदिल शाही डायनेस्टी के राजा थे जो रूल करते थे बीजापुर में। अगला और आपका जो लास्ट क्वेश्चन है वो है आपका नालंदा यूनिवर्सिटी। इसे आप करेक्ट करेंगे। नालंदा यूनिवर्सिटी कहाँ पर सिचुएटेड है? तो याद रखिएगा नालंदा यूनिवर्सिटी बिहार में है और इस यूनिवर्सिटी की स्थापना गुप्ता वंश के दौरान की गई। गुप्त वंश के एक बहुत पावरफुल राजा थे कुमार गुप्त, उन्होंने इस यूनिवर्सिटी की स्थापना की थी। हालांकि बाद में जब भारत पर मुस्लिम अटैक्स हुए तो मोहम्मद गोरी ने इस यूनिवर्सिटी को तहस नहस कर दिया था। ये बहुत इम्पोर्टेंट यूनिवर्सिटी थी जहां पर बुद्धिस्ट कल्चर को स्टडी करवाया जाता था और ये लोकेटेड थी आपकी बिहार में। आई होप आपको आज की वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को शेयर कीजिएगा। थैंक यू, जय हिंद।